Hello friends, welcome to tiny garden. तो दोस्तों, Garden में कहीं कहीं दीवारों पर या फिर टोकरियों में अगर creepers और vines ना लटकें तो फिर Garden सूना सूना ही लगता है। तो दीवारों पर लटकती, टोकरियों में लटकती ये creepers और vines plant बहुत ही खूबसूरत लगते हैं और आपके Garden को एक अलग ही रौनक प्रदान करते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी 20 ऐसे पौधे जो creepers और vines हैं, या तो वो नीचे की तरफ लटकते हैं या वो ऊपर की तरफ चढ़ते हैं और अपने Garden को खूबसूरती प्रदान करते हैं। दोस्तों, इन creepers और vines को हम cutting से बहुत आसानी से लगा सकते हैं और क्योंकि इनकी थोड़ी-थोड़ी दूर पर नोड एरिया होते हैं और वहाँ से छोटी-छोटी रूट्स कभी-कभी विजिबल होती हैं, कभी नहीं, लेकिन फिर भी वो बहुत जल्दी जड़ें बना लेती हैं और जल्दी ही पूरे पॉट को कवर कर लेती हैं और ज़मीन में आपने लगाया है तो ज़मीन को भी कवर कर लेती हैं। आज की वीडियो में है कुछ ऐसे क्रीपर vines जो या तो एकदम ग्रीन हैं और कुछ-कुछ ऐसे हैं जिनमें छोटे-छोटे फूल भी खिलते हैं। इन creepers और vines की cutting आप आसानी से पानी में भी लगा सकते हैं या फिर डायरेक्ट मिट्टी में भी लगा सकते हैं और अप्रैल के मंथ में बहुत जल्दी से ही ग्रो होंगी। तो अगर आपको कहीं से cutting मिल जाती है तो बेझिझक आप ले आएँ और उसको फटाफट से मिट्टी में डालें या पानी में और आपकी cutting लग जाएगी। तो सबसे पहला प्लांट जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये है कर्टेन वाइन, यानी कि पर्दा बेल, और ये मैंने पॉट में ही ग्रो कर रखी है और मिट्टी में हो यानी ज़मीन में हो तो बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से ये फैलती है। आपने देखा होगा बहुत जगह ये दीवारों पर, स्कूल की दीवारों पर लगी होती है। तो इसकी एक cutting भी ढेरों cutting बना लेते हैं। एक cutting से ही आप बहुत सारे प्लांट बना लेते हैं क्योंकि इसके जो है हर नोड एरिया से रूट्स निकल सकती हैं। तो ये मैंने भी एक छोटा सा ही कभी प्लांट लिया था और आज इससे बहुत सारे प्लांट भी बना लिए। ज़्यादा इसको नहीं लगाती हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा जल्दी से फैलती है। तो कुछ मैंने लगा रखे, तीन पॉट में मैंने इसको लगा रखा है और देखिए आप इसकी ग्रोथ कितनी पॉट हैं, ये करीब करीब होंगे पॉट, ये सोलह इंच के होंगे और उसी में इतनी ग्रोथ इनकी हो गई। तो बहुत आसान है इसको लगाना। तो देखिए इस तरह से जो लंबी सी ब्रांच हो जाती है ना, उसके कुछ पत्ते हटा दे। आप इसके पॉट के पास एक छोटा सा पॉट और रख दें और इस तरह से पीछे के पत्ते हटा दें और ये जो नोड एरिया है इसको आप किसी तरह से यहाँ मिट्टी में दबा दें, ऊपर थोड़ा सा वेट रख दें, कोई पत्थर रख दें या फिर जो पिन आती हैं, हेयर पिन वगैरह होती हैं, जूड़ा पिन, तो उनसे आप इनको सिक्योर कर दें ताकि ये मिट्टी से बाहर ना निकले। और कुछ ही दिन में आप देखेंगे कि इनमें से रूटिंग स्टार्ट हो गई है। तो पीछे से इसको कट कर दे और आपका प्लांट तैयार। और देखिए पानी में भी बहुत आसानी से ये लग जाती है, बहुत ही जल्दी ये रूटिंग स्टार्ट कर लेती है। बस इसको आप मिट्टी में डालें और आपका प्लांट तैयार हो जाएगा। तो बाहर आपको कहीं स्कूल के बाहर कोई भी आपको cutting मिले ना, आप ले आएँ। ये दूसरा प्लांट है, ये है स्ट्रिंग ऑफ बनाना। इसकी cutting भी बहुत आसानी से लग जाती है। इस तरह से बास्केट से लटकते हुए बाहर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती हैं और आप इसको ग्राउंड कवर के तौर पे भी लगा सकते हैं। रूबी नेकलेस का प्लांट भी बहुत ही आसानी से cutting से लग जाता है और ये भी इस तरह से बाहर की तरफ लटकता हुआ बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है।
और इसमें छोटे छोटे फूल भी खिलते हैं येलो कलर के। तो इसकी cutting भी मैंने, मेरी फ्रेंड ने जो दी थी वो बहुत अच्छे से चल रही है जगह जगह से इसमें से नई नई ब्रांचेस निकल रही हैं। कुछ दिन में ये और घनी हो जाएगी। तो इसके अलावा आप टर्टल वाइन, अगर आप बिगनर हैं तो टर्टल वाइन ज़रूर लगाएँ, कहीं से आपको मिल जाती है, छोटी सी cutting भी आप ले आएँ और उसी से आपके बहुत सारे प्लांट बन जाएंगे। देखिए इस तरह से ये नीचे लटकती हुई बहुत खूबसूरत लगती है। अगर हम इसको ग्राउंड में लगाते हैं ना तो धीरे धीरे ये पूरे ग्राउंड को ग्रीन कर देती है और एक पॉट से दूसरे पॉट में, दूसरे से तीसरे में, इसी तरह से ये अपने आप ही फैलती चली जाती है। तो बहुत ही ईजी टू ग्रो प्लांट है और ये क्रीपर और वाइन बहुत ही ज़्यादा हरियाली भी फैलाते हैं हमारे गार्डन में। और कुछ भी इनको खाद पानी की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, बस अच्छी सी मिट्टी तैयार करके लगा दें और जगह जगह जो है बहुत ही हरा भरा सा आपका गार्डन नज़र आएगा। आप इसे बास्केट में लगाएं या मिट्टी में लगाएं, कहीं भी आप लगा सकते हैं, बहुत ही ये ज़्यादा खूबसूरत लगती है। पहले इस तरह के प्लांट्स ना नर्सरीज़ में अवेलेबल नहीं होते, लेकिन आजकल तो ये जगह जगह अवेलेबल है और प्राइस भी इसके काफ़ी डाउन आ गए हैं। पचास रुपये का आपको इसका पॉट मिल जाएगा। और देखिए आप कितने खूबसूरत हरियाली ऐड कर रहा है ये। थोड़ा धूप होगी तो भी ये चल जाएगा और पूरी तरह से छाया है, अगर आपके घर में धूप नहीं आती है तो भी ये प्लांट बहुत अच्छे से चल जाएगा। थोड़ा सा कलर में फ़र्क आ जाता है, धूप में रखा हो तो थोड़ा सा जो है नियॉन कलर में आ जाता है और ये छाया में रखा हो तो पूरी तरह से ग्रीन हो जाता है। लेकिन पूरे दिन की धूप नहीं चाहिए, हाँ सुबह शाम की थोड़ी बहुत धूप चल जाएगी। इसके अलावा बॉलिवियन जू भी इस तरह से ग्राउंड कवर के रूप में ये भी क्रीपिंग करता, क्रीप करता रहता है ग्राउंड पे और एक पॉट से दूसरे पॉट में इस तरह से फैल जाता है। और हैंगिंग बास्केट में भी इसको लगाएंगे तो इसकी जो ब्रांचेस हैं वो नीचे की तरफ लटकती हैं, जो बहुत खूबसूरत लगती है। छोटे छोटे पॉट्स में ये चल जाता है और बहुत ही आसानी से लगने वाला ये प्लांट है। इसकी भी आपको कहीं से एक दो छोटे से ब्रांच भी मिले ना तो भी आपका काम बन जाएगा, उससे ही आप कई सारे प्लांट्स रेडी कर सकते हैं। इसके अलावा वॉन्डरिंग जू या वॉन्डरिंग ड्यूड कुछ भी कहें इस प्लांट को, ये तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। ये भी ग्राउंड पे लगा हो तो धीरे धीरे पूरे ग्राउंड को भर लेता है। क्यारियों में आप लगा सकते हैं, बहुत खूबसूरत लगेगा और आप इसे हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं। इसकी थोड़ी थोड़ी दूर पर इसकी जो है नोड एरिया है ना, वहाँ से छोटी छोटी ब्रांचेस निकली होती हैं। तो देखिए इस तरह से, और वो इस तरह से पॉट में या ज़मीन को पकड़ती चली जाती हैं और इस तरह से फैलता चला जाता है। तो ये कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जो कि बहुत ही इजी टू ग्रो होते हैं। इनको तो कोई बच्चा भी अगर इनकी cutting ऐसे मिट्टी में फेंक देना तो भी वो लग जाएंगी। तो इनमें ज़्यादा कुछ भी एफर्ट करने की ज़रूरत है ही नहीं। और बारिश के दिनों में तो इनकी रूट्स बहुत ज़्यादा बाहर निकल जाती हैं, बहुत ही आसानी से ये लग जाता है। देखिए हैंगिंग बास्केट में कितना खूबसूरत लग रहा है। और मैंने तो एक ये बड़े से टैंक में भी लगा रखा है, तो उसमें पूरी मैंने पाँच छः ही cutting लगाई थी और पूरी तरह से टैंक को कवर कर लिया है इसने, टैंक का नीचे का पार्ट काट काट के, और उससे ये बाहर भी आ गई हैं अब। इसके अलावा है स्वीट पोटैटो वाइन। ये वाइन भी गज़ब की खूबसूरत है, कई रंगों में ये आती है, नियॉन में आती है, डार्क पर्पल में आती है, और एक थोड़ी वेरीगेटेड भी आती है। और अगर आपके पास नहीं है तो आप जो है शकरकंद से भी आप इसको उगा सकते हैं, तो वो भी बहुत खूबसूरत लगती है और उतनी ही खूबसूरती प्रदान करती है। तो देखिए दोनों का कॉम्बिनेशन भी बड़ा ही प्यारा लगता है। आप इसको हैंगिंग में लगाएं या ग्राउंड में लगाएं, दोनों सूरतों में बहुत ही खूबसूरत ये लगती है। ये भी cutting से बहुत आसानी से आप इसको लगा सकते हैं। कहीं से आपको इसकी cutting मिल-, मिले तो आप बेझिझक लाएं और मिट्टी में लगाएं और अप्रैल में बहुत ही जल्दी इसमें ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है। देखिए कितने खूबसूरत ये लग रहे हैं। प्लांट मैच्योर होने पर इसमें छोटे-छोटे, अ, फूल भी खिलते हैं जो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। दिल के आकार के इसके पत्ते होते हैं, बहुत ही प्यारे लगते हैं। तो इसके भी पीछे के पत्ते सूख जाएं तो आप उसको हटाते रहें, क्योंकि इसके पीछे के पत्ते सूखते रहते हैं और ये लंबी सी ब्रांच आगे की तरफ बढ़ती रहती है। और आप इसको बीच-बीच में ट्रिम भी कर दें तो बहुत सारी मल्टीपल ब्रांचेस भी निकलेंगे और आपका प्लांट भी बूशी होगा। तो ये भी मैंने टैंक में जो है इसी टैंक में एक दो cutting लगाई थी और ये पूरी तरह से इस टैंक में बहुत ज़्यादा फैल गया है। तो इसके अलावा जो है आप इंग्लिश आईवी का प्लांट भी लगा सकते हैं। बारिशों के दिनों में इसे बचाना पड़ेगा, बाकी ये इस तरह से चलता रहता है, थोड़ा शेड में रखें।
क्योंकि
सर्दियों में तो ये प्लांट बहुत अच्छे से चल जाता है इंग्लिश आईवी, लेकिन गर्मियों में थोड़ा सा प्रॉब्लम कर सकता है। गर्मियों में एक पतले पत्तों वाला आता है, आप वो भी लगा सकते हैं। तो दिखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है ये। इसके अलावा आप लगा सकते हैं टैंगल हार्ट, जो कि बहुत ही प्यारा लगता है। इसके छोटे-छोटे हार्ट शेप के पत्ते होते हैं और इस तरह से ये लटकते हुए बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। पूरा पॉट इस तरह से कवर हो जाता है। ये मैंने पिछले साल लिया था और इस साल पूरा पॉट कवर हो गया है। और इसके मैंने, अ, ब्रांचेस काट के कुछ और प्लांट भी बना लिए हैं जो कि बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहे हैं अब। तो ये वाइन भी बहुत ही प्यारी लगती है, बहुत ही फ्लैशी से इसके पत्ते होते हैं और बहुत चमकदार और मोटे होते हैं। इसके अलावा कुछ, अ, छोटे-छोटे फूल खिलाने वाले, अ, क्राई-, creepers या वाइन भी होती हैं, जैसे कि ये बेबी सनरोज़ का प्लांट। तो बहुत छोटे-छोटे प्यारे से इसमें फूल भी खिलते हैं, आप देख रहे हैं। और ग्राउंड में ये लगा हो तो इस तरह से फैलता चला जाता है, क्योंकि इसमें भी नोड एरिया होता है तो वो रूट जो है, अ, मिट्टी को पकड़ लेती हैं और इस तरह से ये फैल जाता है। और बास्केट में भी इसकी लंबी लंबी सी ब्रांच हो जाती हैं। ज़्यादा लंबी ब्रांचेस हो जाएं तो आप वहाँ से कट करके और प्लांट बना सकते हैं। और देखिए अब इसका सीज़न ग्रोइंग सीज़न है तो बहुत अच्छे से फूल भी खिला रहा है। इसके अलावा फिलोडेंड्रॉन माइकन भी बहुत अच्छा एक वाइन है और बहुत खूबसूरत इसके पत्ते होते हैं। देखिए पीछे से इस तरह से कुछ वॉयलेट कलर के होते हैं और धूप में इतने अच्छे से शाइन करते हैं, बहुत खूबसूरत लगते हैं। तो देखिए इनकी बनावट भी कितनी प्यारी है। बहुत ये दिल शेप के जो पत्ते होते हैं ना, मुझे बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। और आगे की तरफ से आप देखेंगे तो इस तरह से धारियाँ सी होती हैं जो बहुत प्यारी लगती है। नया पत्ता जो आता है वो थोड़ा सा वाइन कलर का होता है, पीछे के पत्ते थोड़ा ग्रीन कलर के। तो नया पत्ता आप देख रहे हैं कितना खूबसूरत ये लग रहा है। थोड़ा थोड़ा ब्राउन, थोड़ा थोड़ा वाइन और ग्रीन का कॉम्बिनेशन है, बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो इसको भी आप लगा सकते हैं। मनी प्लांट की तरह बिल्कुल इसकी cutting लगती है, कोई इसमें झंझट नहीं है और बहुत पूरा ये गर्मियाँ जो है बहुत ही अच्छे से चलता रहता है, बहुत ही खूबसूरती ऐड करता है आपके Garden में। Cutting बहुत ही आसानी से लग जाती है।
तो ये भी आप लगा सकते हैं और खूबसूरती आप इसकी देख ही रहे हैं। तो इसका भी ये पिछले साल मैंने प्लांट लिया था, इस साल मैंने इसके कई सारे प्लांट्स बना लिए हैं। तो इस तरह आप इसको भी ज़रूर लें और बहुत ही यकीन माने बहुत ही प्यारा लगेगा आपके गार्डन में। इसके अलावा पोथोस की कोई भी वैरायटी आप ले सकते हैं। ये नियॉन है जो बहुत ही प्यारा लगता है और इसके नियॉन कलर के शाइनी शाइनी से लीव्स आपके गार्डन में एक अलग ही चार्म ऐड करते हैं। और ये एक वेरीगेटेड वाला है, देखिए कितने बड़े बड़े इसके पत्ते हैं, ये भी बड़ा खूबसूरत लगता है। तो इस तरह से या तो आप दीवार के सहारे सहारे इसको चढ़ा दें या हैंगिंग बास्केट में लगा के नीचे की तरफ इसको लटकाएँ तो भी बहुत अच्छा लगता है, या आप इसे मॉस पोल पे चढ़ाएँ। पत्तियाँ आप देख रहे हैं ना कितने डिफरेंट डिफरेंट कलर के पोथोस हैं ये। तो देखिए ये इस तरह से ये एंजॉय पोथोस है, तो ये भी हैंगिंग बास्केट में बहुत अच्छा लगता है। इसकी लंबी लंबी ब्रांचेज आप दीवार पे जो है ना आप इसको लगाएं तो ये दीवार पे भी चढ़ता हुआ चला जाता है, तो भी बहुत प्यारा लगता है। तो अभी गर्मियों में इसका ये ग्रोइंग सीज़न है तो ये बहुत अच्छे से ग्रोथ करने लग गया है। मॉस पोल पे भी चढ़ाएंगे आप, आठ दस ब्रांचेज आप एक पॉट में लगा दें और उसको मॉस पोल पे चढ़ा दें। और देखिए इस तरह से ये बास्केट में लटकते हुए कितने खूबसूरत लगते हैं। ये नॉर्मल वाला है, तो कोई भी पोथोस की वैरायटी आप लगा सकते हैं। इसके अलावा पर्पल हार्ट भी एक तरह से नीचे की तरफ जब ये लटकता है तो बहुत प्यारा लगता है और इसमें भी छोटे-छोटे फूल खिलते हैं और आप इसे ग्राउंड में लगाएंगे तो भी ये बहुत प्यारा लगता है, अलग ही कलर इसका एक निकल कर आता है। इसके अलावा ब्रोकन हार्ट का प्लांट भी आप बिल्कुल पोथोस की तरह लगा सकते हैं। हर नोड एरिया पे इसके भी रूट्स निकली होती हैं, बस आराम से आप या तो मिट्टी में लगाएं या पानी में लगाएं तो ये भी इसी तरह से फैलता हुआ चला जाता है। और पत्तों की खूबसूरती तो आप देख ही रहे हैं, बीच में से एक कटे-कटे से पत्ते भी अलग ही ब्यूटी ऐड करते हैं, तो ये भी आप ज़रूर लगा सकते हैं। इसके अलावा आप लगा सकते हैं क्रीपिंग चार्ली, तो इसके तो पुदीने जैसे पत्ते होते हैं लेकिन दिखने में बड़ा खूबसूरत लगते हैं, तो ये भी आप cutting से भी लगा सकते हैं। पानी में भी इसकी cutting बहुत आसानी से लग जाती है। आप देख रहे हैं कितने खूबसूरत ये लग रहे हैं, पूरे पॉट को भर देते हैं और नीचे लटकते हुए बहुत प्यारे लगते हैं। और इसको भी आप ग्राउंड में भी लगा सकते हैं, हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं। तो बहुत ही खूबसूरत हरा भरा सा ये पौधा है, तो इसको भी आप ज़रूर लें। फिलोडेंड्रॉन ब्राज़ील भी एक खूबसूरत वाइन है और ये भी बिल्कुल मनी प्लांट की तरह आप लगा सकते हैं। दो कलर में इसके पत्ते होते हैं, दो शेड आते हैं पत्तों में, एक नियॉन और डार्क ग्रीन, जो बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है दिखने में। और इस बहुत ही आसान है इसकी cutting भी लगाना। इसका भी मैंने बिल्कुल एक cutting पिछले साल लगाई थी, लेकिन ग्रोथ ये अब करने लगा है, बहुत ही स्पीड में ये ग्रोथ करने लगा है अब। और इसकी भी एक cutting मैंने किसी और पॉट में लगा दी, जल्दी ही वो भी भर जाएगा। और इसके अलावा बेबी टीयर का प्लांट भी जब नीचे की तरफ लटकता है, इसके छोटे-छोटे से बिल्कुल दाने जैसे, टीयर इसका नाम है ना, जैसे बेबी टीयर, तो छोटे-छोटे आंसू की तरह इसके पत्ते होते हैं। इसके अलावा स्ट्रिंग ऑफ हार्ट भी आप लगा सकते हैं। ये मैंने आपने देखा था, एक छोटी सी पतली सी ब्रांच थी, उसी की मैंने दो तीन ब्रांचेस बनाई और इस पॉट में लगाई। तो बहुत ही स्लो ग्रोइंग प्लांट है, लेकिन दिखने में बड़ा खूबसूरत लगता है। देखिए इसके नए पत्ते आ रहे हैं।
और इसकी भी थोड़ी सी मोटी मोटी सी फ्लैशी सी लीफ होती है और आप देख रहे हैं बिल्कुल जैसे दिलों को पिरो दिया है एक माला में, बहुत ही खूबसूरत ये लगता है। इसके अलावा ऑक्सीकार्डिमम ग्रीन या हार्ट लीफ फिलोडेंड्रॉन भी आप लगा सकते हैं। आप इसको मॉस वॉल पे लगाएं या फिर इसको हैंगिंग में, दोनों सूरतों में बहुत प्यारा लगता है। और ये भी बिल्कुल मनी प्लांट की तरह लगता है और आपके गार्डन में बहुत ही ब्यूटी ऐड करता है। पत्ते इसके बहुत ही प्यारे लगते हैं। देखिए बहुत जल्दी से ये ग्रोथ करने लगा है अब अप्रैल में, क्योंकि अभी इसका एक ग्रोइंग सीज़न है। और हैंगिंग बास्केट में भी ये नीचे की तरफ लटकता बहुत प्यारा लगता है, तो ये भी आप लगा सकते हैं। इसके अलावा वडेलिया भी आप लगा सकते हैं, ये भी हैंगिंग बास्केट में नीचे की तरफ लटकता है, इसकी लंबी लंबी ब्रांचेस, और इसको अगर आप ग्राउंड में लगाते हैं तो ये धीरे धीरे करके पूरे ग्राउंड में फैल जाता है और छोटे छोटे पीले रंग के इस पर फूल भी खिलते हैं, तो ये भी आप लगा सकते हैं। तो ये नीचे की तरफ गिरती हुई या फिर ऊपर की तरफ चढ़ती हुई बेलें बहुत ही प्यारी लगती हैं, तो आप भी अपने गार्डन में इनको ज़रूर ऐड करें। और आज की वीडियो आपको कैसी लगी है, तो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी इसे प्लीज़ ज़रूर करें। मिलती हूँ आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए bye bye, happy gardening and keep gardening. और किसी ने मुझसे पूछा था कि ये पर्पल फूल वाला कौन सा पौधा है, तो ये अपने आप ही उग गया है और ये ग्रीन ऑक्सैलिस है और इसमें भी छोटे-छोटे फूल खिलते हैं। एक पर्पल वाला आता है, उसमें थोड़े से लाइट पर्पल कलर के फूल खिलते हैं या फिर वाइट।